हाय फ्रेंड्स, आज हम writs पढ़ने जा रहे हैं जो कि पांच तरह की होती है। पहली है हेबियस कार्पस यानी बंदी प्रत्यक्षीकरण। किसी व्यक्ति को अगर लगता है कि उसे अवैध रूप से गिरफ्तार किया गया है या बंदी बनाया गया है तो वो अपील कर सकता है, उसके परिजन अपील कर सकते हैं, इस पे ये रिट जारी होता है। तो पहली हो गई बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी हेबियस कार्पस। सेकंड है आपकी मैंडेमस मतलब परमादेश। अब क्या होता है, अगर कोई भी पदाधिकारी अपनी ड्यूटीज़ फॉलो नहीं करता है तो ये रिट जारी होती है। तो सेकंड हो गई आपकी मैंडेमस यानी परमादेश। क्यों होती है? तो ड्यूटीज़ फॉलो ना करने पे। तीसरी है आपकी प्रोहिबिशन यानी प्रतिषेध लेख। अब कोई हायर कोर्ट मतलब जैसे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये अपनी निचली अदालतों को ये रिट जारी करते हैं। अगर अगर उन्हें लगता है कि वो अदालत अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जा रही है तो ये रिट जारी होती है। तो नाम है इसका प्रोहिबिशन यानी प्रतिषेध लेख। चौथी आपकी सर्टियोररी यानी उत्प्रेषण। इसमें क्या होता है, तो जो हायर कोर्ट होती है वो अपने लोअर कोर्ट से बोलती है कि अगर कोई पेंडिंग मुकदमे हो जिनका रिव्यू करना है तो उन्हें भेज दीजिए। तो चौथी हो गई उत्प्रेषण यानी सर्टियोररी। इसके बाद है लास्ट क्यो वारंटो यानी अधिकार पृच्छा। इसमें क्या होता है, तो कोई भी पदाधिकारी अगर अपने दायरे से बाहर जाके काम करता है, ठीक है, मतलब उसका अधिकार नहीं है, वैधानिक रूप से उसको कोई हक नहीं है, लेकिन फिर भी वो काम अगर वो कर रहा है तो न्यायालय उससे पूछता है कि भैया क्यों कर रहे हो तुम, किस हक से कर रहे हो, ठीक है। तो ये रिट जारी होती है, नाम है इसका अधिकार पृच्छा। सो ये हो गए हमारी पांच writs. I hope this video would be helpful for you. Please share this video. Thank you so much.